fisalna को इंग्लिश में क्या कहते हैं, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। फिसलना को इंग्लिश में स्लिप कहा जाता है, S L I P slip. जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि गीले फर्श पर मैं लगभग फिसल ही गया था, तो आप कह सकते हैं I almost had a slip on the wet floor. I almost had a slip on the wet floor. या अगर आप ये कहना चाहें कि किताब मेरे हाथों से फिसल गई, तो आप कह सकते हैं the book slipped from my hands. The book slipped from my hands.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।